फिल्म पुश्पा 2 ने 5 दिसंबर 2024 को सिनेमा घरों में दस्तक दे थी। यह फिल्म 2021 में आई पुश्पा दराइस का सीक्वल है, जिसमें अलू अर्जुन और रश्मिका मंदाना के साथ फाहाद फासिल जैसे सितारे मुख्य भूमिका में हैं। फिल्म को दर्शकों से जबरदस प्रतिक्रियाएं मिल रही हैं। आईए जानते हैं कि पहले दिन इस फिल्म ने कितना कारोबार कर लिया है। फिल्म की रिलीज के साथ ही उश्पाटू ने बॉक्स ओफिस पर दमदार शुरुवात की है। शुरुवाती आंकडों के मुताबिक फिल्म ने पहले दिन ही शतक लगा दिया है। सभी भाशाओं में मिलाकर इस फिल्म ने पहले दिन 180 करोड रुपय का कलेक्शन किया है। ओपनिंग डे पर इस फिल्म ने कई साथ और बॉलिवुड की फिल्मों को पीछे छोड़ दिया है। गुरुवार को फिल्म ने कल की 2898 एडी और देवरा पार्ट वन जैसी फिल्मों को पीछे छोड़ दिया। इस साल रिलीज हुई प्रभास की फिल्म कल की 2898 एडी ने पहले दिन सभी भाशाओं को मिलाकर 95.3 करोड रुपय की कमाई की थी। वहीं देवरा पार्ट वन ने ओपनिंग डे पर 82.5 करोड रुपय का कारोबार किया था। वहीं पिछले साल रिलीज हुई फिल्म जवान ने बॉक्स ओफिस पर 75 करोड रुपय का कारोबार किया था। इसके अलावा रणबीर कपूर की एनिमल ने 63.8 करोड रुपय से अपनी शुरुवात की थी। बता दे कि इस फिल्म ने एडवान्स बुकिंग में भी रिकॉर्ड तोर कमाई की थी। फिल्म ने ब्लॉक सीट के साथ एडवान्स बुकिंग में 105.67 करोड रुपय की कमाई कर डाली थी। फिल्म को विदेश में खूब प्यार मिल रहा है। उम्मीद जताई जा रही है कि पहले दिन यहां आंकडा 250 करोड रुपय के आस-पास पहुँचा है।